नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा surgisphere से रिलेटेड कंट्रोवर्सी के बारे में। रिसेंटली दुनिया के दो प्रतिष्ठित मेडिकल जर्नल lancet और New England Journal of Medicine ने दो आर्टिकल्स को रिट्रैक्ट कर लिया है। उसके पीछे रीजन ये है surgisphere का डेटा। तो क्या कंट्रोवर्सी है, कौन सा डेटा था, क्या स्टडीज हैं, इन सब के बारे में चर्चा करेंगे इस वीडियो में। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर कनेक्ट करना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर इन आईडीज़ पे फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स के अपडेट्स आपको यहाँ प्राप्त हो जाएंगे और इस टेलीग्राम चैनल पर आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप आईएएस exam की तैयारी करना चाहते हैं तो StudyIQ app पर आपको हमारा flagship UPSC smart course मिलेगा। इस कोर्स को आप अवेल कर सकते हैं ईएमआई ऑप्शंस पर भी। तो जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए StudyIQ app from the Google Play Store. आज से लगभग दो महीने पहले hydroxychloroquine दवाई काफ़ी चर्चा में थी। इस पर मैंने भी एक वीडियो बनाया था कि क्या एचसीक्यू सही में कोरोना का इलाज है। तो इलाज नहीं थी, ये दवाई एक तरह से प्रोफाइलैक्सिस का काम कर रही थी। कुछ स्टडीज़ में ये पाया गया था मार्च महीने में कि अगर एचसीक्यू दवाई दी जाती है तो कोरोना होने की संभावना कम होती है। इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने इस दवाई को बहुत बड़ा चढ़ाकर पेश किया और भारत ने भी इसे फ्रंट लाइन covid वर्कर्स के लिए यूज़ करना शुरू कर दिया। लेकिन इतनी हाइप होने के बावजूद इस दवाई को लेकर कोई बहुत बड़े शोध नहीं हुए थे। फाइनली मई महीने में इसको लेकर कुछ स्टडीज पब्लिश हुई lancet जर्नल में। बहुत ही बड़ी स्टडी थी, काफ़ी इंपैक्टफुल थी, लेकिन अब वो स्टडी खारिज की जा चुकी है। तो देखिए, दो स्टडीज थी, एक तो थी lancet में प्रकाशित हुई, उसमें यह कहा गया था कि एचसीक्यू दवाई सेफ नहीं है। इनफैक्ट इसमें तो ये भी कहा गया था कि एचसीक्यू जिन पेशेंट्स में यूज़ हुई उनमें मॉर्टेलिटी रेट ज़्यादा है covid 19 के पेशेंट्स में, यानी कि अगर covid 19 में एचसीक्यू दी जाती है तो पेशेंट के मरने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। तो ये फाइंडिंग उस वक्त तक चली आ रही धारणा के बिल्कुल विरुद्ध था और इसीलिए ये स्टडी काफ़ी चर्चा में रही। दूसरा शोध प्रकाशित हुआ था New England Journal of Medicine में। इस शोध में यह कहा गया था कि ब्लड प्रेशर की जो दवाइयां हैं वो covid 19 पेशेंट्स में कोई नुकसान नहीं करती। पहले कुछ स्टडीज ऐसी आई थी जिनमें कहा गया कि एस इनहिबिटर्स जो हैं ब्लड प्रेशर में या फिर हार्ट पेशेंट्स में यूज़ करे जाते हैं, उनसे covid 19 पेशेंट्स का रिस्क बढ़ जाता है। तो इस स्टडी ने कहा कि ऐसा कोई रिस्क नहीं बढ़ता है। अब देखिए, lancet और New England Journal of Medicine, ये दोनों मेडिकल दुनिया के सबसे बेहतरीन और सबसे पुरानी मेडिकल जर्नल्स हैं। इनमें आर्टिकल पब्लिश होना कोई छोटी मोटी बात नहीं है। lancet की जो एडिटोरियल पॉलिसी है वो तो लेजेंडरी है। अगर 100 सबमिशंस आते हैं lancet में छपने के लिए तो केवल 5 छपते हैं, और उसके अलावा जो उनकी एडिटोरियल टीम है वो बहुत ज़्यादा स्क्रूटनी करती है सभी आर्टिकल्स की, सभी रिसर्च पेपर्स की। दूसरे साइंटिस्ट, दूसरे डॉक्टर्स उन्हें पढ़ते हैं, उसे रिव्यू करते हैं और वहाँ से ओके आता है तभी यह रिसर्च पेपर्स lancet में छप जाते हैं। तो lancet का आर्टिकल को रिट्रैक्ट करना अपने आप में एक ऐतिहासिक घटना हो जाती है कि इतने सारे चेक्स होने के बावजूद एक गलत आर्टिकल lancet में कैसे छप गया या फिर New England Journal of Medicine में भी कैसे छप गया।
अब ये दोनों जो आर्टिकल्स हैं जो अब रिट्रैक्ट हो चुके हैं, बाय द वे आप lancet वेबसाइट पर जाके देखेंगे तो आप इसके ऊपर बड़ा बड़ा रिट्रैक्टेड शब्द पाएंगे। तो ये वाली जो स्टडी है इसको किसने ऑथर किया था, कौन से डॉक्टर्स थे, उनके नाम एक बार जान लीजिए। प्रोफेसर मनदीप आर मेहरा बहुत ही फेमस डॉक्टर हैं यूएस में, भारतीय मूल के हैं, एक हॉस्पिटल के अंदर काम करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर भी हैं। दूसरे हैं डॉक्टर सपन एस देसाई, ये भी एक डॉक्टर हैं और surgisphere नाम की कंपनी इन्हों, इन्होंने ही चालू करी थी 2008 में। तीसरे एक प्रोफेसर फ्रैंक हैं जो स्विट्जरलैंड के यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल ज्यूरिख में काम करते हैं और doctor Amit N Patel university of Utah. तो चार में से तीन ऑथर्स जो हैं वो भारतीय मूल के हैं, लेकिन तीनों अपने क्षेत्र में नामी गिरामी डॉक्टर्स हैं, रिसर्चर्स हैं। तीन यूएस में हैं, एक स्विट्जरलैंड में। तो ये है डॉक्टर मेहरा और डॉक्टर सपन देसाई। फिर एक New England Journal of Medicine की जो स्टडी थी, इसमें भी आप पाएंगे कि जो ऑथर्स हैं वो ऑलमोस्ट सेम ही है, मनदीप मेहरा, सपन देसाई, अमित एन पटेल। तो तीन ऑथर तो सेम है। तो इन दोनों स्टडीज में ये तीन डॉक्टर तो कॉमन थे। अब आगे इस लेक्चर में मैं मेनली कॉन्सेंट्रेट करने वाला हूं एचसीक्यू वाली स्टडी पर। ये स्टडी भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन हमारे लिए, दुनिया के लिए इस वक्त HCQ study is more relevant. तो देखिए जो एचसीक्यू स्टडी है वो थोड़ी ज़्यादा भी चर्चा में है क्योंकि उसका स्केल बहुत बड़ा है। इन्होंने, इन रिसर्चर्स ने ये क्लेम किया कि हमने 96,000 पेशेंट्स के ऊपर एक डेटा कंपाइल किया और जिनमें से 81,000 को एचसीक्यू नहीं दी गई थी, 15,000 को एचसीक्यू दी गई थी। और ये जो रिसर्च है ये छह कॉन्टिनेंट्स पर हुई और दुनिया के कितने देश हैं, आई थिंक यहाँ पर कहीं लिखा हुआ है, देश नहीं लिखे हुए हैं, बस हाँ ये लिखा था सिक्स कॉन्टिनेंट्स और 671 हॉस्पिटल्स। तो एक तो ये स्टडी बहुत ही बड़े स्केल की थी, इतनी बड़ी स्टडी तीन महीनों में नहीं हुई है covid 19 पैंडेमिक के दौरान एचसीक्यू के ऊपर, तो इसीलिए सभी रिसर्चर्स और साइंटिफिक कम्युनिटी का ध्यान इसकी ओर आकर्षित हुआ। साथ ही साथ इसमें एक बहुत चौंकाने वाली बात भी लिखी गई थी। इसमें यह लिखा था कि ठीक करना तो दूर, जिन पेशेंट्स ने एचसीक्यू लिया था, जो 15,000 पेशेंट्स जिन्हें एचसीक्यू दिया गया, उनमें मोर्टेलिटी रेट ज़्यादा पाई गई, यानी कि एचसीक्यू शायद नुकसान भी कर रहा हो। कॉज एग्जैक्टली मालूम नहीं है, बट मे बी एचसीक्यू के कारण मोर्टेलिटी ज़्यादा है, ऐसा इसमें क्लेम किया गया था। तो इसीलिए लोगों का ध्यान इसकी ओर तुरंत गया। और इसके रैमिफिकेशंस देखिए आप, इसका असर क्या हुआ कि डब्ल्यू एच ओ ने तीन दिन के अंदर अंदर अपना जो एचसीक्यू का ट्रायल था वो टेम्परेरीली बंद कर दिया। 22 मई को स्टडी प्रकाशित हुई, 25 मई को ही डब्ल्यू एच ओ ने स्टेटमेंट जारी किया कि हमारे जो सॉलिडारिटी ट्रायल्स चल रहे हैं, कई सारी दवाइयों को ट्राई कर रहा है डब्ल्यू एच ओ, जिनमें से एचसीक्यू भी एक है, तो एचसीक्यू वाला ट्रायल फिलहाल हम रोक रहे हैं क्योंकि उसको लेकर सेफ्टी कंसर्न है। और क्या सेफ्टी कंसर्न थे? यही वाले हायर मोर्टेलिटी के। लेकिन देखिए दुनिया इंटरनेट के कारण बहुत छोटी हो चुकी है और चार दिन के अंदर अंदर ही इस स्टडी पर सवाल उठने शुरू हो गए। मेनली मुद्दा ऑस्ट्रेलिया को लेकर रिसर्चर्स के सामने आया। हुआ ये कि इस स्टडी में ये लिखा गया था कि ऑस्ट्रेलिया में 21 अप्रैल तक 73 लोगों की डेथ हो चुकी थी, जबकि एक्चुअली में केवल 67 लोगों की डेथ हुई थी। तो इस ओर कुछ रिसर्चर्स का ध्यान गया कि ऑस्ट्रेलिया के फिगर्स ही गलत हैं, आप covid 19 पेशेंट्स की डेथ को गलत बता रहे हो तो फिर आपकी बाकी डेटा पर हम कैसे यकीन कर लें। तो शुरू शुरू में तो इस स्टडी के ऑथर्स ने ये कहा कि वो कुछ मिक्सअप हो गया था, हमने एक हॉस्पिटल जो एशिया में था उसको ऑस्ट्रेलिया में गिन लिया, इसीलिए वो गलत काउंट हो गया, बस इतनी सी गलती है, लेकिन बाकी की पूरी स्टडी सही है। ऑस्ट्रेलिया के गलत आंकड़ों के अलावा कुछ अन्य रिसर्चर्स ने एक और इंपॉर्टेंट डाउट रेज किया। उन्होंने ये कहा कि जब आप 96,000 पेशेंट्स का डेटा एनालाइज कर चुके हो तो क्या केवल चार डॉक्टरों ने मिलकर ये डेटा एनालाइज किया? इसमें चार ऑथर क्यों हैं? आमतौर पर मेडिकल रिसर्च पेपर्स में ये कॉमन होता है कि जब इतनी बड़ी स्टडीज होती हैं तो उसमें बहुत सारे डॉक्टर्स या बहुत सारे रिसर्चर्स शामिल होते हैं, कम से कम 15-20 लोगों की टीम होती है जो इतना सारा डेटा एनालाइज करती है। तो बाकी सारे ऑथर्स का नाम क्यों नहीं है? और मेडिकल कम्युनिटी में पेपर के अंदर नाम कोई नहीं छोड़ता है, इतना कोई नहीं होता है बड़े दिल वाला कि अगर उसने काम किया है रिसर्च में तो अपना नाम ना छपवाए। तो इतने सारे डेटा को एनालाइज चार लोग तो नहीं कर सकते, और वो भी चार ऐसे लोग हैं जो ऑलरेडी बहुत बिजी हैं, सब बड़े बड़े डॉक्टर हैं, कहीं ना कहीं हॉस्पिटल में काम कर रहे हैं। तो इसके बाद लोगों का ध्यान गया कि इस स्टडी में बिल्कुल छोटे अक्षरों में नीचे एक्नॉलेजमेंट्स में मेंशन किया हुआ है कि जो डेटा है वो surgisphere कॉरपोरेशन नाम की किसी कंपनी से मिला है, और surgisphere को इन्होंने थैंक्स कर रखा था। तो surgisphere के ऊपर लोगों का ध्यान गया। तो ये कंपनी शिकागो यूएसए का एक शहर है, वहां पर बेस्ड है। इस कंपनी के फाउंडर कौन है? वही सपन देसाई, जो उस पेपर के ऑथर भी हैं। सपन देसाई एक डॉक्टर हैं जो यूएस में प्रैक्टिस कर रहे हैं, भारतीय मूल के हैं। इन्होंने 2008 में इस कंपनी की शुरुआत करी थी। अब स्टार्टिंग में तो ये कंपनी मेडिकल की किताबें पब्लिश करती थी, लेकिन आज ये अपने आप को health care data analytics and medical education company कहती है। लेकिन असल में ये कंपनी करती क्या है, एग्जैक्टली इसका स्ट्रक्चर क्या है, कौन इसके एम्प्लॉयज़ हैं, इसके बारे में कोई भी जानकारी उपलब्ध नहीं है। इसकी एक वेबसाइट ज़रूर है, बहुत अच्छी वेबसाइट बनी हुई है, लेकिन वेबसाइट की अंग्रेजी पढ़कर अगर आप समझ पाओ कि ये क्या करते हैं तो मुझे भी समझा देना। कुल मिलाकर जर्नलिस्ट ने यूएस में जब पता किया तो उन्हें मालूम चला केवल 3-4 एम्प्लॉयज़ हैं ऑन पेपर, वो भी कोई मेडिकल डॉक्टर्स नहीं है, किसी का मेडिसिन से कोई लेना देना नहीं है। तो ये कंपनी एक तरह से फर्जी चल रही है। surgisphere के अनुसार ये क्या करते हैं, ये डी आइडेंटिफाइड डेटा इकट्ठा करते हैं, यानी कि जिसमें व्यक्ति की पहचान नहीं हो सकती है। ये डेटा हॉस्पिटल से मिलेगा। बेसिकली हॉस्पिटल्स से ये इस तरह का डेटा लेते हैं कि एक महीने में कितने पेशेंट्स कैंसर क्या है, कितने पेशेंट्स covid 19 क्या है। ये सारा डेटा जो है इसे इकट्ठा करते हैं, इसको एनालाइज करते हैं। तो इनका cloud based health care data analytics platform है। तो ये आपको data acquisition, data warehousing, data analytics, data reporting, basically data के क्षेत्र में काम करते हैं। तो अगर किसी को स्टडी करनी है, रिसर्च करना है, तो इनसे डेटा ले सकता है। कुल मिला के ये कहते हैं कि हमारा ये काम है। लेकिन ये इतने सारे दुनिया भर के हॉस्पिटल से डेटा लाते कहाँ से हैं, कैसे हैं, इसके बारे में कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है। इनफैक्ट ऑस्ट्रेलिया में जब रिपोर्टर्स ने हॉस्पिटल अथॉरिटीज से पूछा कि क्या आपने अपना डेटा surgisphere नाम की किसी कंपनी को दिया है, तो हॉस्पिटल्स ने साफ मना कर दिया कि नहीं, ऐसा कोई भी डेटा हमने किसी कंपनी को उपलब्ध नहीं कराया है। तो फिर इनके पास ये डेटा आया कहाँ से, इसका जवाब surgisphere नहीं दे रहे हैं। जब साइंटिफिक कम्युनिटी, डॉक्टर्स और सोशल मीडिया पर इस स्टडी को लेकर इतने सवाल उठने शुरू हुए तो lancet जर्नल ने स्टडी के ऑथर से ये बोला कि आप अपना जो रॉ डेटा है वो सबमिट कीजिए, हम उसे रिव्यू कराएंगे किसी थर्ड पर्सन से या जो भी रिव्यूअर्स हैं उनसे।
तो इन ऑथर्स ने कहा कि डेटा तो हमने surgisphere से लिया था, surgisphere ने कहा कि हम डेटा नहीं दे सकते। और देखिए रीज़न क्या दिया कि प्राइवेसी इश्यूज के कारण कि हम पेशेंट का डेटा शेयर नहीं कर सकते, उससे जो कॉन्फिडेंशियलिटी है वो खत्म हो जाती है। तो एक तरफ तो वो अपनी वेबसाइट पर रहते हैं, कहते हैं कि हम डी आइडेंटिफाइड डेटा इकट्ठा करते हैं, उसमें किसी की पहचान नहीं हो सकती कि पेशेंट कौन है, उसका नाम वगैरह नहीं होता है। लेकिन जब यहाँ पर डेटा देने की बात आई तो इन्होंने प्राइवेसी को बहाना बना लिया, और वो भी एक ही स्टेटमेंट आया था, उसके बाद इन्होंने कोई स्टेटमेंट नहीं दिया है। जो डॉक्टर देसाई हैं उन्होंने भी कोई मीडिया में स्टेटमेंट नहीं दिया है और उनकी वेबसाइट पर भी इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। तो जो बाकी के तीन डॉक्टर्स हैं, खास करके डॉक्टर मेहरा जो कि काफ़ी नामी गिरामी डॉक्टर हैं, he is a very well known and well renowned doctor, Harvard में प्रोफेसर भी हैं, तो उन्होंने और बाकी दोनों डॉक्टर्स ने मिलकर ये कहा कि हम माफ़ी मांगते हैं स्टडी के लिए, हम अपना स्टडी को रिट्रैक्ट करना चाहते हैं, क्योंकि जिस डेटा को हमने बेस बनाया था अपनी स्टडी का वो हमें अवेलेबल नहीं हो रहा है, जो प्राइमरी डेटा है वो हमें नहीं मिल पा रहा है, तो इसीलिए हम चाहते हैं कि हमारा पेपर रिट्रैक्टेड माना जाए। तो इस स्टडी के रिट्रैक्ट होने के बाद क्या अब हम कह सकते हैं कि एच सी क्यू coronavirus की दवाई है? जी नहीं, ऐसा प्रूव करते हुए भी अभी तक कोई बड़ा साइंटिफिक पेपर पब्लिश नहीं हुआ है। जब होगा तब मैं आपको उसके बारे में इन्फॉर्म कर दूंगा वीडियो के माध्यम से। अब देखिए एच सी क्यू इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि भारत और कई देश एच सी क्यू को अपनी covid 19 की जंग में बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा बना रहे हैं। क्योंकि देखिए एक तो एच सी क्यू दवाई बहुत सस्ती होती है, भारत उसे प्रोड्यूस करता है, बड़े लेवल पर मैन्युफैक्चरिंग होती है हमारे देश में। तो भारत सरकार के लिए क्या है कि H C Q front line workers को देना एक बहुत ही सही ऑप्शन है सरकार के पॉइंट ऑफ व्यू से। हालांकि वो प्रूवन नहीं है अभी तक कि coronavirus को रोकती है या नहीं रोकती, लेकिन अगर कोई स्क्रीनिंग टीम में मेंबर है, डॉक्टर्स हैं, पुलिसमैन हैं जिन्हें ये दवाई दी जा रही है, कम से कम उन्हें थोड़ा मेंटली तो लगता है कि हम कुछ ना कुछ ले रहे हैं, प्लेसिबो का ही काम कर जाए। तो फ्रैंकली मैं बता रहा हूँ, I don't want to alarm anyone who is taking this tablet, but ये अभी प्रूवन नहीं है कि coronavirus को रोकती है। मे बी इन फ्यूचर अगर प्रूफ हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, मैं बहुत खुश होऊंगा अगर प्रूफ हो गया, लेकिन अभी तक प्रूफ नहीं हुआ है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अपने सॉलिडारिटी ट्रायल्स को रोक दिया था। सॉलिडारिटी ट्रायल्स क्या होते हैं? बहुत सारी दवाइयां हैं जो ऐसा कहा जा रहा है कि coronavirus को ठीक कर सकती हैं, तो उन सभी के ट्रायल्स चल रहे हैं। इनको कहते हैं सॉलिडारिटी ट्रायल्स, जिसमें बहुत सारे ड्रग थेरेपीज को ट्राई किया जा रहा है कि कौन सा दवाई में सक्सेसफुल होगा। याद रखिए ये वैक्सीन नहीं है, ये थेरेप्यूटिक केयर है। तो एच सी क्यू वाले ट्रायल को रोक दिया गया था surgisphere वाली स्टडी के कारण, लेकिन अब वो स्टडी रिट्रैक्ट हो चुकी है, गलत साबित हो चुकी है, तो फिर से ये ट्रायल शुरू हो चुके हैं। तो ये थी पूरी surgisphere controversy. अब इस वक्त covid 19 के कारण दुनिया भर के डॉक्टर्स और रिसर्चर्स में एक होड़ सी मच गई है कि कौन सबसे पहले डेटा पब्लिश करेगा regarding anything about covid 19। तो ये जो स्पीड और दौड़ है ये कहीं ना कहीं स्क्रूटनी को कम कर रही है। जैसे कि lancet जैसा जर्नल जो इतना स्ट्रिक्ट एडिटोरियल पॉलिसी रखता है, उससे इतनी बड़ी चूक होना अपने आप में हैरानी भरा है। और इसके पीछे रीज़न यही है कि lancet को भी जल्दी होगी कि इतनी इंपॉर्टेंट स्टडी है, इतनी बड़ी स्टडी है, एचसीक्यू को गलत साबित कर रही है, हम इसे सबसे पहले पब्लिश करें वरना कोई और कर देगा। तो ये जो जल्दबाजी है ये कहीं गलत रिसर्च हमारे सामने ना ले आए, इसका भी हमें ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। आई होप आपको लेक्चर इंटरेस्टिंग लगा। Thank you very much for watching this. Have a great day.